Welcome to all. तो ग्राइंडिंग मशीन में सबसे पहले हम कौन सी लाए हैं? Bench grinding. Bench grinding में क्या होता है, एक Bench होती है, उसमें दोनों तरफ ग्राइंडिंग व्हील्स लगे रहते हैं। एक तरफ जो ग्राइंडिंग व्हील रहता है वो fine grinding wheels, fine abrasives का ग्राइंडिंग व्हील रहता है, और दूसरी तरफ जो ग्राइंडिंग व्हील रहता है वो रफ एब्रेसिव्स का ग्राइंडिंग व्हील रहता है। तो इसमें अपने को जैसा भी ऑपरेशन चाहिए, फाइन ऑपरेशन चाहिए या रफ ऑपरेशन चाहिए, दोनों इसमें अलग-अलग एंड पे अपन लोग परफॉर्म कर सकते हैं। ये एक सिंपल कॉन्फ़िगरेशन है किसका, Bench ग्राइंडिंग का। Bench ग्राइंडिंग के बाद दूसरा ग्राइंडिंग मशीन जो आती है वो कौन सी होती है, surface grinding. Surface grinding machine नाम से ही क्लियर है किसके लिए इस्तेमाल हो रही होगी, फ्लैट सरफेस की ग्राइंडिंग करने के लिए। फ्लैट सरफेस की ग्राइंडिंग करने के लिए इस्तेमाल हो रही है। अब ये ग्राइंडिंग जो है, इसमें ग्राइंडिंग व्हील जो है उसमें जो पेरीफेरी टाइप से ग्राइंडिंग व्हील भी इस्तेमाल कर सकते हैं और फेस टाइप के ग्राइंडिंग व्हील भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब मैं आपको ग्राइंडिंग व्हील बता रहा था उसमें बताया था ना, यदि डिस्क के पेरीफेरी में चारों तरफ पेरीफेरी में एब्रेसिव्स हैं तो उसको पेरीफेरी टाइप ग्राइंडिंग व्हील बोलेंगे, और अगर उसके एक फेस में सिलेंड्रिकल टाइप की डिस्क है तो उसके एक फेस में एक तरफ मतलब यदि ग्राइंडिंग एब्रेसिव्स हैं तो उसको क्या बोलेंगे, फेस टाइप ग्राइंडिंग व्हील्स भी होंगे। और डिपेंडिंग अपॉन द कौन सा ग्राइंडिंग व्हील इस्तेमाल कर रही है, पेरीफेरी टाइप या flat face type, surface grinding चार तरीके से क्लासिफाई हो सकती हैं इसके ग्राइंडिंग व्हील के हिसाब से और मोशन के हिसाब से। तो पहला horizontal spindle with reciprocating work table and दूसरा horizontal spindle with rotating work table. मतलब पहले हम horizontal grinding surface grinding machine को देखेंगे। तो इसमें आपको जो दो फिगर्स दिख रहे हैं ऊपर वाले ए और बी, इसमें देखिए जो स्पिंडल है वो क्या है, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे है दोनों में, और वर्क पीस क्या है, रोटेट कर रहा है। पहले वाले में वर्क पीस क्या कर रहा है, वर्क पीस को अपन लोग क्या कर रहे हैं, लीनियर मोशन दे रहे हैं। फर्स्ट वाले में लीनियर मोशन दे रहे हैं तो उसकी पूरी लेंथ के अलोंग क्या हो रहा है, ग्राइंडिंग हो रही है, और उसमें कौन सा पेरीफेरी टाइप ग्राइंडिंग व्हील इस्तेमाल हो रहा है। लेंथ के अलोंग जब मोशन दिए तो पूरी लेंथ में हो गई। अब इसमें ग्राइंडिंग व्हील की क्या कहते हैं, पेरीफेरी की जो विड्थ है, यदि सरफेस की विड्थ से छोटी होगी तो अपन लोग को क्रॉस फीड भी देना पड़ेगा। मींस वर्क पीस को perpendicular to the length parallel to its width भी मोशन देना पड़ेगा, क्योंकि पूरी विड्थ के अलोंग भी अपने को ग्राइंडिंग करनी है। अगर ग्राइंडिंग व्हील की जो पेरीफेरी की विड्थ है अगर वो वर्क टेबल वर्क पीस की विड्थ से कम है तो क्रॉस फीड भी देना पड़ेगा। और अगर वर्क टेबल की पीस की विड्थ के बराबर है या उस वर्क पीस उससे कम छोटा है तो फिर क्रॉस फीड की आवश्यकता नहीं होगी। फिर सेकंड में horizontal spindle with rotating work piece, तो इसमें क्या देखिए आप, वर्क पीस क्या हो रहा है, रोटेट हो रहा है, और ग्राइंडिंग व्हील भी क्या हो रहा है, रोटेट हो रहा है। फिर नेक्स्ट टाइप क्या होता है इसमें, vertical spindle with reciprocating work table and vertical spindle with rotating work table. So नीचे वाले जो दो डायग्राम है सी और डी, उसमें स्पिंडल की पोजीशन देखिए वर्टिकल प्लेन में है, तो जो पहला वाला है उसमें वर्क टेबल क्या है, रेसिप्रोकेट हो रहा है, दूसरे वाले में वर्क पीस क्या हो रहा है अपना रेसिप्रोकेट हो रहा है, दूसरे वाले में रोटेट हो रहा है। अब जो वर्टिकल ग्राइंडिंग है इसमें अपने को फेस टाइप के ग्राइंडिंग व्हील इस्तेमाल करना है। इसमें अपन लोग क्या कहते हैं, वर्टिकल स्पिंडल में अगर स्पिंडल वर्टिकल होगा तो फेस टाइप का ग्राइंडिंग व्हील होगा, और स्पिंडल हॉरिजॉन्टल होगा तो पेरीफेरी टाइप का ग्राइंडिंग व्हील होगा। मींस ये सरफेस ग्राइंडिंग जो है किसके लिए इस्तेमाल हो रही है, सरफेस फ्लैट सरफेस की ग्राइंडिंग करने के लिए। फ्लैट सरफेस जो अपन ने मान लो फ्लैट सरफेस अपनी मान लीजिए फ्लैट सरफेस ये है, ये कोई फ्लैट सरफेस है, इसमें मान लो हमने क्या किया, पहले यहां तक हमको इसकी मान लो यहां तक हमें इतनी थिकनेस रिड्यूस करनी है, तो इतनी थिकनेस रिड्यूस करने के लिए पहले हम क्या करेंगे, इसके ऊपर शेपिंग करेंगे। शेपिंग करने के बाद अपने को वर्क पीस कहां तक मिल जाएगा, इतना तक मिल जाएगा, इतना मिल गया। अब शेपिंग से इससे ज्यादा डायमेंशनल एक्यूरेसी हम लोग क्लोज टॉलरेंस नहीं एक्वायर कर सकते। अब उससे ज्यादा क्लोज टॉलरेंस अपने को लेकिन चाहिए कितना, इतनी साइज चाहिए, लेकिन अभी तो शेपिंग से यहां तक ही मिला है, तो इतना ज्यादा क्लोज टॉलरेंस, इतना बारीक टॉलरेंस अपन लोग को किससे मिलेगा, इस सरफेस की फ्लैट सरफेस जो मिली है इसको अपन लोग ग्राइंडिंग कर दें तो ये क्लोज टॉलरेंस जो अपने को मिलेगा अप्रोक्सीमेटली बिल्कुल इसके बराबर मिल जाएगा जो अपने को चाहिए है। तो सरफेस ग्राइंडिंग में तीन प्रकार के मोशंस होते हैं। एक इसमें व्हील हेड होता है, हेड के ऊपर व्हील अपना माउंट कर दिया जाता है। अब उस हेड को अपन लोग इन फीड देते हैं, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, टेबल के डायरेक्शन में फीड देते हैं। और वर्क पीस को दो मोशन देते हैं, एक लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में और एक क्रॉस फीड देते हैं। मतलब तीन प्रकार के मोशन इसमें है। वर्क पीस दो डायरेक्शन में, लॉन्गिट्यूडनल और विड्थ के अलोंग मूव कर रहा है, और जो वर्क व्हील हेड है उसको अपन लोग जब एंगेजमेंट कराना रहता है वर्क पीस और ग्राइंडिंग व्हील का, तब उसको डाउन तरफ पुश करते हैं, रोटेट होता है, वर्क पीस रोटेट होता है तो पूरी लेंथ के अलोंग Machining होती है, ग्राइंडिंग होती है, और क्रॉस फीड होता है तो पूरी विड्थ के अलोंग ग्राइंडिंग हो जाती है। तो ये रहा सिंपल आपका surface grinding machine. I hope it is clear to you. Thanks for paying your attention.